प्रेंच जब भी कोई औरत प्रेगनेंच होती है तो उसको मन में कहीं कहीं यह जानने का इच्छा जरूर होती है कि मेरे गर्व में पलने वाला उच्छा लड़का है या फिर लड़की भले ही औरत लड़का या फिर लड़की में कोई भी किसी भी तरह का भीदभाव ना करत बट मन में कहीं नहीं यह जानने के इच्छा जरूर रहती है इसे बिल्कुल फ़र्ग नहीं पड़ता कि गड़ में पल रहा बच्छा लड़का है या फिर लड़की बट हम अपनी मन की जिग्यासा को शांत करने के लिए कुस लुच ऐसे नई तरीके ढूटते हैं कि जिससे ह ओरत के मन में यह चीज आ सकती है या फिर मन की जिग्यासा को सांत करने के लिए हम कई बार एक कोशिश करते हैं कि हमें कैसे भी पता चल जाएगे हमारे पेट में जो बच्छा है वो लड़का है या फिर लड़की तो अब बात आती है क्या हम घर बैठे यह चीज पता कर सक बात आती है क्या जाण आ अुरत के शरीर में सब्सक्राइब होते हैं कि पुरानी आुरत यह पता लगा लेती थी कि जो बच्छा है गर्फ में पढ़ रहा है वो बॉइ है या फिर गर्ल या कई सारी ऐसी ओर वाइबस हैं जिनके बैस पर पता कर लेते हैं या फिर अन्दा फिफ्टे-फिफ्टे होती और किसे केस में यह चीज एगमुल्टी होती है इसका कोई साइंटिफिक अधार नहीं है बट यह बाते लंबई समय से चली आ रही है यह आये देखते हैं वो कौन कौन सी बाते हैं वो कौन कौन सी ओल्ड वाइबस हैं जिसके बेस पे हम अंदाज है लगा सकते हैं घर में बैठे के गर में पल रहा बच्चा बॉइ है या फिर गर्ल फ्रेंज एक चीज में क्लियर कर देना चाहूंगी जो भी यहां पे मैं आपको ओल वाइप्स बताने वाली हूं या पर जो पे हम डिसकास करने वाले हैं वो जस्ट एक फन के लिए है यह मैटर बिल्कुल नहीं करता कि आपके पेड में पल रहा बच्चा बॉइ है या फिर कर बिकज लड़का और लड़की दोनों एकुल है मैं खुद यह चीज मानती हूं बट यह हमारे मन की जो जिग्यासा होती है क्यूरियासिटी होती है उसको शांत करने के लिए और एक फन के लिए हम लोग यह चीज कर रहे हैं यह करता है कि जो बच्चा होने वाला वो हेल्द हो स्वस्थ हो ठीक हो आए जानते हैं वो कौन कौन से लक्षन है जिनको देखके हम अंदाजा लगा सकते हैं कि पेट में पल रहा बच्चा वोई है या फिर गर्ड जिसमें सबसे पहली चीज आती है जो सबसे पहला लक्षन है वो है प्रेगनेंट लेटी के सोने का तरीका अगर प्रेगनेंट लेडी लेफ साइड को सूना जादा प्रेफर करती है तो इसका मतलब है कि पेट में पल रहा बच्चा बेबी बॉइ है और अगर प्रेगनेंट लेडी राइट साइड में सूना प्रेफर करती है तो इसका मतलब है कि पेट में पल रहा बच्चा बेब स्टे"-भार्डियुक तक हो जी आपको Excuse- tofu को छंब 6 रेंट के कह से नेक्सक्च जूस बहूदी है यह उन्युक्ष परणी के कुल सिट्टन के में परेशर की कानिनुय के प्राइब रछेंड अगर को लाइन स्ट्रेट चीज ठीचिति है अगरी लाइन पंटेढ्ड डी नचे लेकर गरवार नीची तिक का दो होग नेक्स्ट है चेहरे का रन एगर प्रेगन सी के दोरान और जो फेस का कलर है वो अगर बहुत जाढ़ां खिल जाता है और ga थे स्किन टूल काफी अच्छा हो जाता है तो उसक पेट में बाल जाए बाफिगान है और अगर आपको लगता है कि जो मदर है उसका जो Sarpotा Oh! आपको जाभ जादा orakoda रा है और गल चले गया है तो इसका मतलब है पेट में बाल राप पच्छा,lav Big Boy नेक्स्ट है Карेवि अगर प्रेगनेंसी के दोरान में आपको ऐँको घटा खानी को permett करता है तो इसका मतलब है प्रेंटेस्ट में बहुत जादा खाने करमें करता है औरफ प्रेगनेंसी के तौरान में औरत को मीच़ा बहुत आदा खाने करमेंद तब फिसका बीबी के पूजिशन को लेकर अगर बीबी की पोजिशन आपको लगता है डावर्ट जाता है नीचे की तरफ जाता है और पेट का आपके की तरह देखाई देता है तो इसका मतलब फैट में पल रहा बच्चा बिबी बॉय है नेक्स्ट बालों को लेकर अगर प्रेचिए के दमर्डमी का फिसा जारा सुन्दर पैट में जादा हो जाते हैं और ज्यादा स्मोध हो जाते हैं totalmente पेटमें पल रहा बत्च बेभी नेक्सित अगर आपको continuing poem जादा और अग तो इसका मतलब आक को ऑर बाथ कर बब स्थना के ब्रहबर 25 गर हर्टबीट के दौरान आप पाते हैं सबस्द PbG प्र्वेस्य के तवरान में आपको सर्दत बहुत जादा रहता है तो इसका मतलब इसब से बेबीबॉए ने च Caleb plan Frankly Pbg तो इसका मतलब है baby girl नेक्स आता है body temperature अगर आपका body temperature हमेशा high रहता है बहुत जादा रहता है तो इसका मतलब है बेग में पल रहा बच्चा baby girl है और अगर आपका temperature नॉर्मल है या फिर कम रहता है तो इसका मतलब है baby boy ने conceived किया है अगर आपकी pregnancy के दौरान आपके husband ने weight gain किया है तो इसका मतलब है baby boy आने वाला है और अगर आपको लगता है आपके husband का weight नहीं बड़ा है या फिर कम है तो इसका मतलब है घर में baby girl आने वाली है नेक्स बात करते हैं mood swings की अगर pregnancy के दौरान में आपको बहुत ज़्यादा irritation रहती है बहुत ज़्यादा depression में आप रहते हैं और अपको सब बहुत ज़्यादा आता है तो इसका मतलब है आपने baby girl concept करी है और अगर आपको mood swings बिल्कुल नहीं होते हैं आप normal रहते हैं तो फिर इसका मतलब है आपने baby boy concept किया है next आपकी pregnancy की पूरी जर्नि में अगर आप बहुत ज़्यादा active रहते हैं तो इसका मतलब है आपने baby boy concept किया है अगर आपको pregnancy के दौरान में ठकान का फे जाधा रहती है और आपको लगता है कि आप बलकुल नहीं active है तो इसका मतलब है आपन और अगर दूरेट से पहले ही बच्चा हो जाता है या फिर और जदी बच्चा हो जाता है तो कही बार में इस केसे में बच्चा जनम देती है यह थी कुछ ओड वैपस जिनके बेस पे हम कर बैठें यह थोड़ा अंदा जला लेते हैं कि पेट में पलने वाला बच्चा बोई है या फिर गर्ल अगे में इस चीज पे थोड़ा सा चोर और दूंगी कि यह बिल्कुल मैंटर नहीं करती कि पेट में पल रहा बच्चा होगा इसी तरह के इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना होलें अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक करें शेयर करें करें चेले में निक्स वीडियो में तब तर के लिए और बाई टेक केर एंड थैक्स पर वाच करें पाने करें तर के लिएक करें प् sulph instructed करें तर कšeज़ होले में पजै़ियो जया हो अिचार करें दूते पज़ तो प्लीज़ग करें है करें वीडियो गईवाभ तो एंवाद में झाल झाल